नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो है फार्मा सेक्टर की एक बहुत छोटी कंपनी के बारे में बात करेंगे, जिसका जो मार्केट कैप है सिर्फ 900 करोड़ का और ये कंपनी जो है लास्ट तीन साल से 45 परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ चल रही है। इस कंपनी ने बहुत बेहतरीन जो है रिटर्न दी है और यदि बात करें आगे तो आपको पता ही है कि फार्मा सेक्टर की काफ़ी डिमांड रहेगी आने वाले फ्यूचर में, मतलब कि इसकी डिमांड कभी भी कम नहीं होने वाली। तो ये कंपनी ऐसी है कि स्मॉल कैप है, इसी के साथ साथ बेहतरीन रिजल्ट भी दे रही है, इसी के साथ साथ compounding भी 45 परसेंट का है। तो बहुत गजब के compounding के साथ जो है ये कंपनी चल रही है। इसमें अगर एसआईपी करते हो तो तो बड़ा पैसा बनेगा ही बनेगा, अगर लमसम भी डाल देते हो ना तो भी बहुत बड़ा पैसा आपको ये कंपनी बना करके दे देगी, ठीक है। कंपनी का नाम बताऊँगा दोस्तों, उससे पहले मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे 45 परसेंट की compounding की बजाय ये कंपनी सिर्फ 35 परसेंट की भी compounding दे दे तो देखेंगे कि कितना पैसा हमारा ये कंपनी बना करके दे सकती है। हम मान के चलते हैं एक हज़ार रुपया सिर्फ हम इसमें कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे और 35 परसेंट की compounding हम अज्यूम करेंगे, क्योंकि ये स्मॉल कैप कैटेगरी की कंपनी है। तो ये जो है मिड कैप कैटेगरी का तक आते आते जो है 35 परसेंट तक compounding दे देगी, ठीक है। इसी के साथ लार्ज कैप के बाद जो है लार्ज कैप बनते बनते ये कंपनी थोड़ा सा compounding कम कर देगी, ठीक है। तो मिड मिड कैप तक मान के चलेंगे कि 35 परसेंट की compounding दे देगा। मान लेते हैं 10 साल तक हम इसमें एसआईपी करें एक एक हज़ार रुपये पर महीने, ठीक है, एक महीने हर महीने जो है एक एक हज़ार रुपये की एसआईपी हम कर दें इस कंपनी के अंदर, तो आने वाले 10 सालों में हमारा जो एक एक हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट होगा मंथली, वो हमें 10 लाख रुपए बना करके दे देगा। और यही 10 सालों का जो टाइम होगा, इसमें जो हमारी टोटल इन्वेस्टमेंट होगी वो होगी एक लाख बीस हज़ार रुपये की, और यही एक लाख बीस हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट हमें जो है दस लाख छिहत्तर हज़ार रुपये बना करके दे देगी। अगर हम इसमें टाइम जो है इंक्लूड करके, मतलब पाँच साल और इंक्लूड कर दें, पंद्रह सालों का टाइम दे दें इस शेयर को, इस कंपनी को, तो आने वाले टाइम में पंद्रह सालों के बाद अगर आप एक एक हज़ार रुपये महीना लगाओगे तो हमारा पैसा जो है बासठ लाख रुपए बन जाएगा आने वाले पंद्रह सालों में। तो गजब की कंपनी है, मुझे लगता है थर्टी फाइव परसेंट या थर्टी परसेंट की भी compounding ये कंपनी दे तो बहुत बड़ा पैसा हमारा बनने वाला है। और यदि हम यही जो टाइम है वो कम करके, सॉरी ज़्यादा करके बीस सालों का टाइम देंगे और compounding कम कर देते हैं, मान लेते हैं ये कंपनी सिर्फ थर्टी परसेंट की compounding और बीस साल तक यदि ये एसआईपी होल्ड कर लें एक एक हज़ार रुपये इस कंपनी में लगा के, तो हमारा जो पैसा है ना वो 20 सालों के बाद एसआईपी जो होगी एक एक हज़ार रुपये की, वो एक करोड़ तिरपन लाख रुपए हमें बना करके दे देगी। ऐसी ये कंपनी है। कौन सी कंपनी है, कंपनी के बारे में डिटेल में जान लेते हैं दोस्तों। कंपनी का नाम है बजाज हेल्थ केयर लिमिटेड। इस कंपनी की यदि बात करें आज के दिन कोई भी ज़्यादा जो है इसमें मूवमेंट नहीं देखने को मिला। यदि एक महीने की बात करें तो दस परसेंट की गिरावट है, छः महीने की बात करें तो फिर दस परसेंट की गिरावट, एक साल में भी यहाँ पे आठ परसेंट की गिरावट और पाँच साल में पूरा गेम चेंज है। यहाँ पे देखिएगा पाँच साल में टू फिफ्टी एट परसेंट की इसने रिटर्न दिया है। और यदि बात करें मैक्सिमम टाइम की तो यहाँ पे कुछ और ही रिटर्न देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिएगा सात सौ पाँच परसेंट के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं लाइफ टाइम में। इसकी लिस्टिंग जो है 2016 में हुई थी। लगभग जो है इस कंपनी को छः साल हो गया, छः साल से ज़्यादा का टाइम हो गया और इस कंपनी ने 705 परसेंट के रिटर्न बना करके दे दिए हैं भाई। तो मुझे लगता है फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है। लास्ट सालों में 100 परसेंट के से ज़्यादा की जो है सालाना एवरेज रिटर्न ये कंपनी दे रही है, मतलब कि पैसा हर साल डबल ये कंपनी कर देती है एवरेज करें तो, ठीक है। इस कंपनी में काफ़ी क्वालिटी है, वो भी मैं क्वालिटी भी दिखाऊंगा, ठीक है। ये कंपनी जो है नौ सौ चौंसठ चौंसठ करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी है, मतलब कि ये कंपनी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी की कंपनी है। वहीं पे अगर बात करें यहाँ पे ये इस कंपनी का जो प्रॉफिट में ग्रोथ है लास्ट पाँच सालों से वो 55 परसेंट का है। मतलब इसकी जो ये कंपनी के प्रोडक्ट जो सेल करती है, मतलब कि मेडिसिन जो सेल करती है, उस पर पचपन परसेंट जो है प्रॉफिट ये सालाना कमा रही है लास्ट पाँच सालों से, ठीक है। इसी के साथ साथ बात करें इसके नेट प्रॉफिट की, तो लास्ट 2019 से लेकर के अभी देखेंगे 2019 में उन्नीस में जो 16 करोड़ इस कंपनी ने कमाया, उसके बाद 25 करोड़, फिर 83 करोड़ और फिर 71 करोड़। अभी 2022 में थोड़ा सा इसका रिजल्ट, थोड़ा सा प्रॉफिट जो कम हुआ था, लेकिन अभी आने वाले टाइम में जैसा कि आपको पता है मेडिसिन सेक्टर, फार्मा सेक्टर की काफ़ी डिमांड रहने वाली है, तो ये कंपनी भी बहुत बेहतरीन रिटर्न आपको बना करके देगी। यदि बात करें compounding की, तो लास्ट पाँच सालों का जो compounding है थर्टी परसेंट का है, लास्ट तीन सालों का जो compounding है वो फोर्टी फाइव परसेंट का है। तो compounding के मामले में भी काफ़ी गजब की तेज़ी है। यहाँ पे बात करें प्रॉफिट ग्रोथ की, तो लास्ट तीन साल से जो है 63 परसेंट के प्रॉफिट ये कंपनी कमा रही है, तो बहुत गजब के प्रॉफिट भी ये कंपनी कमाती ही जा रही है। और इस कंपनी में आप जो है एसआईपी ना भी करो तो लमसम जो है इन्वेस्टमेंट करके दस, पाँच, दस हज़ार रुपये तो भी MultiBagger रिटर्न आप बना पाओगे। रिजर्व्स की बात करें तो तीन सौ तिरालीस करोड़ के रिजर्व्स है। कर्ज की बात करें तो 335 करोड़ की कर्ज है। तो वहाँ यहाँ पे ना तो इसके पास, यदि हम रिजर्व में से निकाल के कर्ज कम कर दें तो यहाँ पे ना तो इनके पास सेविंग है ना इनके ऊपर कर्ज है, तो कंपनी बिल्कुल जो है मतलब बैलेंस है और इनके पास सेविंग भी नहीं है। यहीं पे बात करें 67.42 परसेंट के आसपास की प्रमोटर की होल्डिंग है और पिछले क्वार्टर के मुकाबले में यहाँ पे होल्डिंग इंक्रीज हुई है प्रमोटर की होल्डिंग। उसी के साथ साथ एफआईए ने भी यहाँ पे जो है अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर दी है। सबसे मैक्सिमम जो है होल्डिंग अभी देखने को मिली है दिसंबर 2022 के क्वार्टर में। उसके बाद डीआईए ने भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर दिया जीरो पॉइंट चौंतीस परसेंट। तो यहाँ पे मुझे लगता है इनको ऐसा लगता है कि यहाँ पे फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तभी एफआईए और डीआईए यहाँ पे इंटर ले रहे हैं, एंट्री ले रहे हैं और प्रमोटर भी यहाँ पे अपनी जो है इन्वेस्टमेंट या अपने जो है शेयर है वो वापस ले रहे हैं पब्लिक से। तो यहाँ पे इस शेयर में आप यदि इन्वेस्टमेंट करते हो तो लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा पैसा आपको बनते हुए देखने को मिलेगा। यदि बात करें हम यहाँ पे मैक्सिमम टाइम में कितनी गिरावट हुई है तो वो भी मैं दिखाना चाहूँगा इस कंपनी में कितनी गिरावट हुई है। थोड़ा सा चार्ट ओपन कर लेते हैं वन ईयर वाला।
सॉरी वन ईयर वाला नहीं, पाँच साल वाला। यहाँ पे इसमें मैक्सिमम देखें तो ये कंपनी गई थी करीब चार सौ अठानवे, लगभग पाँच सौ रुपये पे जाइएगा। और यहाँ पे थर्टी परसेंट के आसपास की गिरावट चल रही है, वन फिफ्टी रुपये के आसपास का डिस्काउंट चल रहा है इस कंपनी में। तो यहाँ पे मौका है कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके धीरे धीरे आप जो है मल्टी बैगर रिटर्न इस कंपनी से ले पाओगे। दोस्तों इसके ऊपर भी डिटेल में स्टडी कीजिएगा और इसके जो प्रोडक्ट है बहुत अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट है, ठीक है। और ये कंपनी मेडिसिन बनाती है, इंग्रेडिएंट बनाती है, इसी के साथ साथ बहुत दूसरे जो है प्रोडक्ट बनाती है, जैसे कि एपीआई हो गया, इंटरमीडिएट हो गया, फॉर्मुलेशन हो गया, इम्प्योरिटीज़ हो गया, तो और भी बहुत सारे तरह की जो है प्रोडक्ट ये कंपनी बना रही है, जिनका, जिनके बारे में ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है। देखिएगा जैसा कि आप देख पा रहे हो इंटरमीडिएट जो है ये जो है इंग्रेडिएंट है जो मेडिसिन में यूज़ होते हैं, तो बहुत सारे प्रकार के जो है ये दवाइयाँ बना रही है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थोड़ा स्टडी ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much.